सो गाइस आज हमको लेकर आप लोग को लेकर आए हैं Varanasi रविदास घाट पे, जो कि पहला घाट है यहाँ पे Varanasi में। जितने भी घाट है अराउंड एटी Ghats हैं, उसमें सबसे पहला रविदास घाट है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अलग अलकनंदा क्रूज शिप यहीं से शुरू होती है। और अगर जूम करके हम लोग देखें तो यहाँ पे आपको रेट्स वगैरह भी मिल जाएगा। मिनिमम पैक्स थ्री पर्सन और एट पर्सन का कुछ है अराउंड सेवन हंड्रेड पर पर्सन। और यहाँ पे ये गवर्नमेंट बॉडी है inland waterways authority of India, जो कि इसको चलाती है। तो Varanasi के अच्छा एक टूर दे देगी Ghats का। आप शाम में आरती होता है, उस समय आप इससे जा सकते हैं, बहुत ही अच्छा व्यू मिलता है इससे। जैसा कि आप जानते हैं गंगा आरती वो भी Varanasi का वर्ल्ड फेमस है। तो अगर आप इस शिप के थ्रू जाते हैं, आप बोट्स भी यूज़ कर सकते हैं। इसके आगे अस्सी घाट से आपको बोट्स मिल जाएंगे। यहाँ पे अभी जो भी बड़ा बड़ा शिप्स है वही यहाँ से आ, खुलती है, तो आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अभी अभी ये G20 का यहाँ पे Varanasi में ही मीटिंग चल रहा है कल्चर वाला। तो अभी देख सकते हैं घाट काफ़ी सजा हुआ लग रहा है। अब देख सकते हैं नज़ारा, क्या सीन है यहाँ पे रविदास घाट Varanasi. अभी रात के एक बज रहा है, हम लोग यहाँ पे चिल कर रहे हैं। बहुत अच्छा माहौल है, ठंडी ठंडी हवाएं हैं। और अगर इधर से मैं आपको दिखाऊं तो उधर आपको देखिए वहाँ से नज़ारा दिख जाएगा। यहाँ पे मतलब सारे Ghats दिख जाएंगे यहाँ से। यहाँ से देखिए वो सारे ललिता घाट वगैरह वगैरह सारे यहीं से दिख जाएंगे आपको। यहीं से आपको एक्सेस मिलेंगे शिप्स वगैरह का, जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से एक सीढ़ी रहता है जो कि कनेक्ट करता है, वहाँ पे एक सीढ़ी है और एक वो शिप है जो कि आप यूज़ कर सकते हो। और ये अभी आ, आ, मतलब बरसात का दिन है तो यहाँ ऑलमोस्ट सीढ़ी तक पानी आ गया है, नहीं तो <clears throat> वहाँ पे अंदर में नीचे में मतलब वहाँ पे बालू हो जाता है, जहाँ पे आप टूरिज़्म के लिए भी जाते हैं लोग, इस तरफ से उस तरफ जाते हैं, बोट वहाँ पे ड्रॉप करती है और बालू में आप ऊँट सवारी वगैरह वगैरह का आनंद भी ले सकते हैं। अभी तो वो पूरा डूब गया है तो उधर जाना अलाउड नहीं है, बट अभी यहीं पे आप लोग घूम सकते हैं आकर। तो मैं कहूँगा Varanasi में अगर आप आते हो तो बरसात के दिन में नहीं आया करो, आप आनंद अच्छे से नहीं ले पाओगे, क्योंकि सारे Ghats कनेक्टेड नहीं है यहाँ से। मतलब पानी के कारण आप एक घाट से सारे Ghats नहीं घूम सकते हो। अभी देख सकते हो आप वहाँ तक घाट है, ऐसे जाओगे आप लोग वहाँ तक ऐसे घाट है, अराउंड सात आठ किलोमीटर तक घाट है यहाँ से। राजघाट अगर जाओगे, नमो घाट जो दो हाथ आप लोग देखते हो वीडियोस वगैरह में, काशी स्टेशन से वो पुल से, काशी पुल से, तो वहाँ तक जाने में सात आठ किलोमीटर लग जाएगा, जो कि आप पैदल जा सकते हो घाट से। बट अगर आप बरसात के दिन में आते हो तो यहाँ पे सारे घाट फ्लड हो जाते हैं, तो फ्लडिंग के कारण आप यूज़ नहीं कर सकते हो सीढ़ी, जिसके कारण आप मज़ा नहीं ले सकते हो। जिस घाट पे जाओगे उसी घाट पे आप फंस जाओगे। तो मैं यही एडवाइस दूंगा, बरसात के दिन में नहीं आइए, बाकी सारे दिन में आप यहाँ पर आकर आनंद ले सकते हैं। धन्यवाद।